हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप देख रहे हैं Shahi Pathshala और मैं हूं BK Singh. Daily hand written important current affairs लेकर आपके बीच उपस्थित होता हूं। तो आइए शुरू करते हैं आज का पहला Current Affairs. पहला है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी एच ए एल, इसका शॉर्ट फॉर्म होता है। तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर, क्या नाम है, A L H M K third के निर्यात के लिए मॉरिशस के साथ समझौता किया है। यहाँ पर दो तीन बात नाम याद रखना है। एक तो किसने समझौता किया है, तो एच ए एल यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने किया है। दूसरा कि हेलीकॉप्टर का नाम क्या है, तो A L H M K third, ये नाम याद रखिएगा। तीसरा कि किस देश के साथ समझौता किया है, तो मॉरिशस के साथ ये समझौता किया गया है। नेक्स्ट है, भारत ने, भारत के किस रक्षा बल ने ऑपरेशन सर्द हवा शुरू किया है, तो बीएसएफ ने के राजस्थान राज्य और पाकिस्तान के बीच का जो बॉर्डर होता है, रेगिस्तानी वाला इलाका जो है, वहां पर क्या होता है कि सर्दी के दिनों में, जाड़े के दिनों में ऑपरेशन सर्द हवा और गर्मी के दिनों में ऑपरेशन गर्म हवा की शुरुआत की जाती है। दोनों ही ऑपरेशन जो है बीएसएफ के द्वारा आयोजित किया जाता है, ऑपरेशन सर्द हवा भी और ऑपरेशन गर्म हवा भी। तीसरा है, हाल ही में इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने वित्त वर्ष 2023 के लिए, 22 के लिए नहीं 23 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है, तो ये अनुमान लगाया है 7.6%, जबकि यही इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने भारत की वृद्धि दर 2022 के लिए 9.5% रहने का अनुमान लगाया है। अगला चलते हैं, हाल ही में आईएफएफसीओ यानी इफ्को ने, इफ्को के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ये दिलीप संघानी इफ्को के नए अध्यक्ष बने हैं। ठीक है, इफ्को के नए अध्यक्ष दिलीप संघानी बन गए हैं। अगला है, राजस्थान में अरावली की पहाड़ियों पर पाए जाने वाला बहुमूल्य औषधीय गुणों वाला पौधा, इसका नाम है गुग्गुल और इसका बोटनिकल नेम जो है, वैज्ञानिक नेम क्या है, कोमोफ, कोमीफोरा व्हिटी। ठीक है, गुग्गुल का वैज्ञानिक नाम क्या है, कोमीफोरा व्हिटी। तो गुग्गुल को आईयूसीएन ने रेड लिस्ट में संका-, संकटापन्न के रूप में शामिल कर लिया है। तो ये दो तीन बात यहां पर याद रखना है कि गुग्गुल किस राज्य में पाया जाता है, कहां पाया जाता है, तो ये राजस्थान के अरावली पहाड़ी जो है वहां पर ये पाया जाता है। इसका उपयोग जो है औषधि निर्माण में, औषधि बनाने में किया जाता है। उसके बाद गुग्गुल का जो बॉटनिकल नेम है या इसको वानस्पतिक नाम बोल सकते हैं, वो क्या है, कोमीफोरा व्हिटी। तो ये दो तीन चार बात याद रखिएगा, इसको आईयूसीएन ने रेड लिस्ट में संकटापन्न के रूप में शामिल कर लिया है।
उसके बाद अगला क्या है, हाल ही में किस राज्य ने कृषि बजट को सामान्य बजट से अलग कर लिया है? होता क्या है कि कृषि बजट और सामान्य बजट एक साथ पेश किया जाता है, लेकिन राजस्थान राज्य के राज्य सरकार ने क्या किया है कि कृषि बजट को आम बजट या सामान्य बजट से अलग कर लिया है। ऐसा उन्होंने इसलिए किया है क्योंकि किसानों की आय को दोगुना करने में इससे क्या होगा कि बल मिलेगा। तो किसानों की आय को दोगुना करने के लिए उन्होंने क्या किया, सामान्य बजट से कृषि बजट को अलग कर लिया। किसने किया? राजस्थान राज्य के राज्य सरकार ने। नेक्स्ट है, इंडोनेशिया के सबसे पश्चिमी द्वीप का नाम क्या है? तो इंडोनेशिया के सबसे पश्चिमी द्वीप का नाम सुमात्रा है। सुमात्रा जो है हाल के दिनों में चर्चा में रहा था, इसलिए इस प्रश्न को मैंने यहाँ पर नोट कर लिया है। इंडोनेशिया के सबसे पश्चिमी द्वीप का नाम क्या है? सुमात्रा। अगला है सारथी मोबाइल ऐप। क्या नाम है? सारथी मोबाइल ऐप किसके द्वारा जारी किया गया है? तो सारथी मोबाइल ऐप जो है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड के द्वारा यह सारथी मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड के द्वारा सारथी मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। अगला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मछली प्रजनक मिस केरल, नाम क्या है? मिस केरल। इसका जो जूलॉजिकल नेम है डायनेसन बार्ब को वन्य जीव संरक्षण संशोधन विधेयक 2021 में शेड्यूल वन में शामिल कर लिया गया। शेड्यूल वन में क्या, यह भी संकटग्रस्त हो गया है। यह किस राज्य में पाई जाती है? तो मिस केरल नाम है और प्रश्न आपसे पूछा गया है कि यह किस राज्य में पाया जाता है। तो मिस केरल का मतलब यह सिर्फ केरल में नहीं पाया जाता है, बल्कि केरल और कर्नाटक दोनों राज्य में पाया जाता है। चर्चा में काफी रहा है मिस केरल। आइए उसके बाद अगला है, इंडिया गेट पर अमर जवान ज्योति की लौ लगभग 50 साल के बाद 21 जनवरी 2022 को बुझाकर राष्ट्रीय युद्ध स्मारक की ज्वाला में मिला दिया जाएगा। क्या होगा कि अमर जवान ज्योति जो है वर्ष 1971 में भारत पाक युद्ध के दरमियान जो भारत के वीर सपूत शहीद हुए थे, उनके याद में यह अमर जवान ज्योति 50 सालों से लगातार जलाया गया था। लेकिन एक युद्ध स्मारक बनाया गया है और उस युद्ध स्मारक में अभी इस अमर जवान ज्योति को वहां पर जाके मिला दिया जाएगा। तो ये बातें याद रखिएगा, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है, ब्राजील की महान गायिका एल्जा सोरेस, ये इक्यानवे वर्ष की आयु पर इनका निधन हो गया है। इनका ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इनको सिर्फ ब्राजील में ही नहीं बल्कि ब्राजील से बाहर विदेशों में भी इनको बहुत ख्याति हासिल हुई थी, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है एल्जा सोरेस।
ठीक है, नेक्स्ट है पुस्तक ऑपरेशन खुकरी। ठीक है, क्या नाम है पुस्तक का? ऑपरेशन खुकरी को किसने लिखा है? ये बिहार के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए ये भी, भी आई हो जाता है। ऑपरेशन खुरकी को किसने लिखा है? ये राज पुनिया और उनकी पुत्री दामिनी पुनिया के द्वारा ये लिखा गया है। राजपाल पुनिया होना चाहिए, यहाँ पर मुझे लगता है कि लिखने में मिस्टेक हुआ है, आप लोग देख लीजिएगा। राजपाल पुनिया और उनकी पुत्री दामिनी पुनिया ने ये लिखा है। अच्छा, यहाँ पर मैं एक जानकारी आप लोगों को दे देता हूँ कि आठ पेज का जो पीडीएफ है वो लिंक मैंने पिछले दिन दे दिया था डिस्क्रिप्शन में। आप में से जिस किसी ने भी आठ पेज का PDF डाउनलोड नहीं किया है, आप फ्री ऑफ कॉस्ट आठ पेज के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई फी पे नहीं करने होते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में जाइए और आठ पेज के पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए। और जितने भी सदस्य, जितने भी हमारे प्यारे छात्र हमारे चैनल पर नए हैं, Shahi Pathshala पर नए हैं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और जो नियमित रूप से वीडियो देखा करते हैं वो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया कीजिए, थोड़ा उंगलियों को कष्ट दिया कीजिए। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, विश्व चैंपियनशिप की मेजबानी के लिए किस राज्य ने फार्मूला ई, अच्छा फार्मूला ई का मतलब क्या हुआ? फार्मूला वन तो जानते हैं कि कार रेस है, तो यह भी कार रेस ही है, लेकिन फार्मूला ई का मतलब हुआ ये इलेक्ट्रॉनिक वाहन रहेगा इसमें शामिल। इसमें डीजल ईंधन या पेट्रोल ईंधन या अन्य किसी ईंधन द्वारा संचालित वाहन नहीं होगा, बल्कि यह इलेक्ट्रिक वाहन होगा। इसलिए फार्मूला वन के बदले यहाँ पर फार्मूला ई के साथ आशय पत्र पर हस्ताक्षर किया है। ये भारत के राज्य तेलंगाना ने क्या किया है कि चैंपियनशिप की मेजबानी के लिए फार्मूला ई के साथ एक आशय पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ओर से जारी दावोस एजेंडा 2022 अं-, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में बिहार के किस व्यक्ति को सम्मानित किया गया है? तो संजय प्रधान को सम्मानित किया गया है, ये पटना जिले से संबंधित है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ओर से जो जारी किया गया था दावोस एजेंडा 2022 का, इसके अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में बिहार के संजय प्रधान को सम्मानित किया गया है। और अंत में आइए आज के इतिहास को देखते हैं। तो आज के इतिहास में मुगल सम्राट शाहजहां का निधन हो गया था, यानी 22 जनवरी उन्नीस सोलह सौ छियासठ को, 22 जनवरी सोलह सौ छियासठ को सम्राट शाहजहां का निधन हो गया था। मुगल सम्राट शाहजहां के कार्यकाल को स्थापत्य कला का स्वर्णयुग कहा जाता है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।